हेलो दोस्तों, नमस्कार। आशा करते हैं आप स्वस्थ होंगे। राजस्थान करंट अफेयर, जैसा कि हमने कहा कि हम लगातार क्लास लेने का प्रयास करेंगे और इसी कड़ी में ये हमारा दूसरा प्रयास है। एग्जाम्स अभी दूर है, लेकिन हमें अपनी तैयारी को धार अभी से देनी है। तो शुरू करते हैं राजस्थान करंट अफेयर की क्लास दो। वीडियो शुरू करने से पहले छोटा सा निवेदन, छोटा सा रिक्वेस्ट, चैनल को स्प्रेड करने में थोड़ी हेल्प करो। एक तो चैनल को सब्सक्राइब करो, दूसरा अपने साथियों के साथ इसे शेयर करो। कब? अगर आपको कंटेंट अच्छा लगे तो। पहले वीडियो को पूरा देखो। आपके लिए जो तैयारी कर रहे हो उसमें अगर फायदेमंद है तो आप इसे रिकमेंड भी करो, किसे? अपने दोस्तों को, अपने परिवारजनों को। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट टू करंट अफेयर सीरीज का हमारी राजस्थान अंधता नियंत्रण नीति। अंधता नियंत्रण नीति जनवरी के महीने में आई, तेरह जनवरी 2023। तो डेट याद रखना है, यानी 2023 का शुरुआती महीने में ये आ गई थी। जनवरी का महीना, तारीख क्या है? तेरह, तेरह जनवरी तेईस को राजस्थान अंधता नियंत्रण नीति गहलोत साहब द्वारा लाई गई। और इस प्रकार की नीति लाने वाला ये पूरे भारतवर्ष में पहला राज्य है। कौन? अपना प्यारा राजस्थान। इन्होंने एक अधिकार दिया है यहाँ के नागरिकों को, क्या क्या कहेंगे? राइट टू साइट विजन, यानी देखने का अधिकार या दृष्टि का अधिकार कह सकते हैं। इस नीति के माध्यम से, इस नीति के माध्यम से जो काम किए जाएंगे और उसका प्रभाव क्या रखा गया, यानी लक्ष्य क्या रखे गए हैं, तो ये जो अंधता प्रसार की रेट है ना, ये वर्तमान में, वर्तमान की बात करते हैं 2020 की, तब 1.1 परसेंट थी और इसका लक्ष्य है इसको कम करके 0.3 परसेंट पे ले आना, यानी बहुत ज्यादा परिवर्तन करना है, 0.3 के लेवल पे लेके आना है अंधता प्रसार की जो रेट है उसे। उससे क्या होगा, अधिकतर व्यक्ति देख पाएंगे और जो हमारा लक्ष्य है राइट टू साइट विजन, वो साकार हो सकता है। इसके लिए सरकार ने क्या अनिवार्य किया है? एक तो जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं उनके अंदर केरेटोप्लास्ट सेंटर होंगे। क्या होंगे? केरेटोप्लास्ट सेंटर। और दूसरा आई बैंक, ये हर मेडिकल कॉलेज में होने अनिवार्य है और ये इसी का पार्ट है। यानी जो मेडिकल कॉलेजेस है उसमें केरेटोप्लास्ट सेंटर होना और आई बैंक होना, ये राजस्थान अंधता नियंत्रण नीति का ही भाग है। अब डेट बताओ, हाँ ये है तेरह जनवरी 2023। फिर से बताओ, तेरह जनवरी 2023 किससे संबंधित है? राजस्थान अंधता नियंत्रण नीति इस दिन अस्तित्व में आई थी। कल के वीडियो में हमने बात करा गोल्डन कैलाश पुरस्कार। क्या नाम है? गोल्डन कैलाश पुरस्कार किसे मिला है? ये नाने नानेरा, नानेरा होता है, यानी हमारा जो ननिहाल है उसका मारवाड़ी शब्द क्या है? नानेरा। उस मूवी को मिला है गोल्डन कैलाश अवार्ड। अच्छा, इसके डायरेक्टर कौन थे बताओ? तो दीपांकर प्रकाश साहब है इसके, कौन है? डायरेक्टर थे। कौन? दीपांकर प्रकाश। नानेरा मूवी, इसे गोल्डन कैलाश अवार्ड मिला है और इसके डायरेक्टर थे दीपांकर प्रकाश। कल के वीडियो में भी हमने चर्चा की थी, आज एक बार फिर से इसे देख लिया। आसना जैन, आसना जैन, आसना जैन ये चर्चा में रही। कारण क्या है? आ, जो अमेरिका में टाइम स्क्वायर है, टाइम स्क्वायर एक जगह है, वहां पे बड़े बड़े टीवी स्क्रीन्स लगे हैं और उन स्क्रीन्स पर इनको आसना जैन मैडम को दिखाया गया, तो इस कारण ये चर्चा में रही। तो आसना जैन मैडम का संबंध राजस्थान से और इनको अमेरिका के टाइम स्क्वायर पे दिखाया गया, इसलिए चर्चा में रही। अच्छा, आसना जी करते क्या है? तो ये करियर काउंसलर है। क्या है? करियर कोच है, यानी अगर आपको अपना करियर किस दिशा में बना, बनाना है, ये युवाओं को इस प्रकार गाइडेंस करते हैं। कौन? आसना जैन मैडम। इसके साथ ही साथ करियर कोच तो है ही, ये एडवोकेट भी है, यानी लॉयर भी है। तो आसना जैन सुर्खियों में है क्यों? क्योंकि अमेरिका का जो टाइम स्क्वायर है वहां पे जो स्क्रीन्स लगी है उन पे आसना जैन को दिखाया गया। एक नाम और चर्चा में रहा, ये है अल्पना कटेजा। क्या नाम है? अल्पना कटेजा, ठीक है। ये हाल ही में सुर्खियों में रही, कारण ये राजस्थान विश्वविद्यालय की पहली स्थायी महिला कुलपति बनाया गया, यानी राजस्थान यूनिवर्सिटी है, राजस्थान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो कौन सी? राजस्थान यूनिवर्सिटी। और उस यूनिवर्सिटी की फुल टाइम, फुल टाइम स्थायी कुलपति बनाया गया है अल्पना कटेजा को। इस प्रकार से नियुक्त होने वाली ये पहली महिला है, यानी स्थायी कुलपति के पद पर राजस्थान यूनिवर्सिटी में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन है? अल्पना कटेजा। आसना जैन का संबंध इनको टाइम स्क्वायर पे दिखाया गया, ये करियर कोच है और गोल्डन कैलाश अवार्ड नानेरा नाम की मूवी को मिला और इसके डायरेक्टर कौन है? दीपांकर प्रकाश। और अंधता नियंत्रण नीति लाने की डेट क्या थी? 13 जनवरी 2023, जनवरी का महीना 13 तारीख 2023 का साल, यानी यही साल की बात कर रहे हैं। आगे चलते हैं, Rajasthan real estate regulatory authority, जिसे शॉर्ट में हम क्या कहते हैं? रेरा। इसकी अध्यक्षा बनाई गई है हाल ही में। किसको बनाया गया है? आईएएस सिम वीनू गुप्ता, आईएएस है वीनू गुप्ता मैडम है, इनको श्रीमती कहेंगे, सिम गलत से लिख दिया, वीनू गुप्ता है, इन मैडम को रेरा का अध्यक्षा नियुक्त किया गया, यानी अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया किसे? वीनू गुप्ता मैडम को। अगर रेरा की बात करते हैं तो रेरा, रेरा माने Rajasthan real estate regulatory authority, इसकी स्थापना 6 मार्च 2019 में हुई। कब हुई रेरा की स्थापना? कब हुई बताओ? रेरा की स्थापना हुई है 2019 में। और भी पीछे जाएं तो मार्च के महीने में, और और भी डीप जाते हैं तो उन्नीस नहीं छह तारीख को, सॉरी छह तारीख को, यानी 6 मार्च 2019 को रेरा की स्थापना हुई।
रेरा की अध्यक्ष वीनू गुप्ता मैडम को बनाया है। रेरा की स्थापना की डेट या साल पूछा जा सकता है, तो रेरा स्थापना 2019 मार्च के महीने में, और इसकी अध्यक्षा कौन है? वीनू गुप्ता मैडम। ठीक है, अब जिस दिन रेरा की स्थापना की गई थी उसी दिन रियल एस्टेट अपीलेट ट्रिब्यूनल की भी स्थापना की, यानी ये 6 मार्च 19 को ही रियल एस्टेट अपीलेट ट्रिब्यूनल की स्थापना की गई। इसके पूछे जाने की संभावना बेहद कम है, लेकिन थोड़ा बहुत अगर कनेक्ट करें, कभी पूछ ले, कहीं भी काम आ सकता है ना, तो उस प्रकार इसे रिलेट कर सकते हैं। राजस्थान का एक और क्षेत्र को कंजर्वेशन रिजर्व घोषित किया गया है, कौन सा है? वो है गंगा घाटी। गंगा घाटी के बारे में हम फिर से विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन जितनी न्यूज़ हमारे सामने आई है उसमें कहा गया है कि ये तीन सौ पचानवे हेक्टेयर का है लगभग, और ये राजस्थान का ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का कंजर्वेशन रिजर्व घोषित किया गया। यानी राजस्थान में कितने कंजर्वेशन रिजर्व हो गए? उनतीस हो गए। कोलवी की गुफाएं, नाम तो सुना होगा आपने, कोलवी की गुफाएं कहाँ पे है? तो प्रश्न सीधा सीधा बनता है, आर्ट एंड कल्चर से बनता है, हिस्ट्री से बनता है, तो ये अपने झालावाड़ में, यानी राजस्थान। देखिए ये अपना हो गया प्यारा राजस्थान, और इसका जो साउदर्न पार्ट है यहाँ पे है कोलवी की गुफाएं। ठीक है, कोलवी की गुफाएं। अभी देखो पहले बहुत सारी गुफाएं थी, सौ से भी ज्यादा गुफाएं थी, लेकिन वर्तमान में नब्बे गुफाएं ही बची है। कितनी गुफा बची है? नब्बे, नब्बे की गुफा बची है। ये डेटा नहीं पूछेंगे कितनी गुफा बची है, बची हुई है। इन गुफाओं की खोज सबसे पहले किसने करी? ये खोज करी थी अठारह सौ तिरपन में डॉक्टर इम्पे नाम के व्यक्ति थे, इन्होंने। किसने करी? कोलवी की गुफाओं की खोज इम्पे साहब ने करी। किसने करी? इम्पे साहब ने। और उन्नीस सौ चौसठ में कनिंघम साहब ने भी अपनी रिपोर्ट में इनका जिक्र किया था। ठीक है, तो प्रश्न क्या बनता है, कोलवी की गुफाएं कहाँ पे है? तो झालावाड़ में, राजस्थान के जो हाड़ौती वाला क्षेत्र उस साइड में, और इसकी खोज अठारह सौ तिरपन में डॉक्टर इम्पे के द्वारा की गई। ठीक है, गंगा घाटी राजस्थान का उनतीसवां कंजर्वेशन रिजर्व घोषित किया गया है, और वीनू गुप्ता मैडम को रेरा की अध्यक्ष बनाया गया। रेरा की स्थापना 2019 में मार्च के महीने में हुई। ठीक है, आगे चलते हैं। अभी देखते हैं राजस्थान में कितने पशु टोटल, तो पांच सौ अड़सठ लाख पशु है, तो कह सकते हैं पांच करोड़ अड़सठ लाख पशु है राजस्थान में, और पूरे भारतवर्ष के 10% से भी ज्यादा यानी दस पॉइंट जीरो छह प्रतिशत पशु राजस्थान में, अकेले राजस्थान में। कितने पशु है? दस पॉइंट जीरो छह प्रतिशत पशु राजस्थान अकेले में है पूरे भारतवर्ष के। तो कितना महत्व है पशुपालन का हमारे राजस्थान में, इससे स्पष्ट हो रहा है। अभी देश के टोटल गायों की बात करें तो टोटल गायों में से 7.24 प्रतिशत गाय है वो अपने राजस्थान में, यानी पूरे भारत में गाय, उसमें से सवा सात प्रतिशत गायें कहाँ पे? अपने राजस्थान में। और लगभग साढ़े बारह परसेंट भैंसें अपने राजस्थान में, बारह पॉइंट सैंतालीस परसेंट, यानी टोटल भैंस में से हर, जैसे हर आठ में से एक भैंस अपने राजस्थान में हो जाती है। ठीक है, हर आठ में से एक भैंस, तो कितना मतलब साढ़े बारह परसेंट भैंसें राजस्थान में। टोटल दुनिया भारतवर्ष की भैंस में से साढ़े बारह परसेंट भैंसें कहाँ पे? राजस्थान में, यानी हर आठ में से एक भैंस होगी।
अभी पशुपालन का इतना महत्व है तो मुख्यमंत्री साहब ने क्या किया, एक योजना लेके आए। योजना का नाम है मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना, क्योंकि बहुत सारे लोग पशुपालन पर निर्भर करते हैं और किसी गाय को या भैंस को जो काफ़ी महंगी आती है अगर खरीदने जाते हैं मार्केट में, चालीस पचास हज़ार रुपये के आसपास भैंस, अच्छी गाय अच्छी भैंस मिलती है। तो अगर वो कहीं बीमार हो गई और आ, अगर मतलब मर गई, इस प्रकार की परिस्थिति आती है, तो फिर उस पशुपालक के ऊपर आर्थिक बोझ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मुख्यमंत्री साहब ने मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना को शुरू किया। इसमें चालीस हजार रुपए का बीमा एक पशु पे किया जाएगा, अधिकतम दो पशुओं का बीमा किया जाएगा। और वो पशु कैसा होना चाहिए? दुधारू पशु होना चाहिए, दूध देने वाला होना चाहिए, यानी गाय या भैंस मोस्टली। कब शुरू किया गया इस योजना को? तो 6 सितंबर 2023 को। कब? 6 सितंबर को ऑफिशियली ऑफिशियली इसे शुरू किया गया 6 सितंबर 2023, यानी ज़्यादा पुराना नहीं है, पिछले महीने में किया गया है। आज 7 अक्टूबर हो रखा है और एक महीना और एक दिन हुआ मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना को लॉन्च किए हुए। अब इस योजना में क्या बीमा करवाते तो क्या करता है, जैसे आपने एल आई सी करवाई यानी बीमा करवाया, तो आपको क्या पे करना पड़ेगा? प्रीमियम पे करना पड़ेगा। तो ये भी बीमा योजना है, तो इसमें भी कोई ना कोई जो बीमा कंपनी होगी उसको प्रीमियम देना पड़ेगा ना, बिल्कुल देना पड़ेगा। अब ये प्रीमियम क्या पशुपालक देगा? नहीं, वर्तमान में 100% प्रीमियम, जितना भी प्रीमियम बनता है उन दो गायों का या दो भैंसों का या एक गाय एक भैंस का, वो सारा राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा, सारा का सारा प्रीमियम। और तो इसका मतलब क्या हो गया कि बीमा हो गया अपने पशु का और प्रीमियम कौन पे कर रहा है? राज्य सरकार पे कर रही है। तो ये बहुत ही पशुपालकों के लिए अच्छी स्कीम कह सकते हैं। एक और योजना दो हज़ार बाईस तेईस यानी पिछले बजट में घोषित की गई थी, कौन सी? उष्ट्र संरक्षण योजना। उष्ट्र संरक्षण योजना में क्या होता है, दो जो ऊंट होता है, उष्ट्र यानी ऊंट, ऊंट का जो टोल्डा होता है ना, उस टोल्डा के जन्म होने पे अगर उस सरकार को बता दिया जाता है ऑफिशियल तरीके से, तो वो रजिस्ट्रेशन कर दिया जाता है, और तो दो किस्तों में दस हजार रुपए उस टोल्डा पालक को मिल जाएंगे। ठीक है, यानी अगर आपने ऊंट पाल रखा है और उसका छोटा बच्चा, ऊंट का छोटा बच्चा जिसे हम टोल्डा कहते हैं, वो टोल्डा अगर हुआ है तो आप बताओ और उसके बदले क्या पाओगे, दो किस्तों में दस हजार रुपए। ठीक है, अभी देखो मुख्यमंत्री साहब जिले बनाने में लगे हुए हैं आजकल, लगातार जिले बना रहे हैं। पहले जब अगर बात करते हैं एक नवंबर 1956 की स्थिति को, एक नवंबर 1956 को राजस्थान में 25 जिले थे और इस दिन एक जिला और बना दिया गया तो टोटल 26 जिले हो गए। छब्बीसवां जिला था अपना अजमेर जिला। उसके बाद में अगर बात करें इस साल के शुरुआत तक टोटल 33 जिले थे, यानी इन 75 सालों में राजस्थान में 8 नए जिलों का निर्माण हुआ। और मुख्यमंत्री साहब ने लपेटा ऐसा लिया कि 19 जिले तो इस साल में पहले भी थोड़े दिनों पहले घोषित किए थे और 3 जिले और घोषित कर दिए, यानी 22 नए जिले और बना दिए। ये होता है जादूगर का कमाल, ठीक है। तो मुख्यमंत्री साहब ने पहले देखो 19 जिलों की घोषणा कर दी थी, वो अलग बात है, लेकिन अभी जो 3 नए जिले बनाए हैं वो कौन-कौन से? एक तो है मालपुरा, एक है सुजानगढ़ और एक है कुचामन सिटी। कुचामन सिटी वालों को इश्यू क्या था कि बोले डीडवाना कुचामन तो सेंटर हेडक्वार्टर कहाँ पे रखेंगे, ये कंफ्यूजन था। तो बोले मुख्यमंत्री साहब ने कहा चलो हटाओ, कुचामन को भी हेडक्वार्टर बनाओ, अलग जिला बनाओ और डीडवाना को भी अलग जिला बनाओ, घोषित कर दो। इसके अलावा अगर आ, बात करते हैं किस प्रकार से जिलों का निर्माण हुआ है, तो सबसे पहले छब्बीसवां जिला बन गया, उसके बाद धौलपुर बना था 15 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को, यानी 82 में धौलपुर बना। बाद में उन्नीस सौ इक्यानवे में 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को 3 जिले बने। कौन कौन से थे? बीडीआर। कौन से जिले थे? बीडीआर, यानी बारह दौसा और राजसमंद। बारह दौसा और राजसमंद यानी बीडीआर जो जिले हैं वो कब बने? 1991 में, यानी 1982 यानी बयासी, बयासी के 9 साल बाद में, यानी उन्नीस सौ बयासी में तो धौलपुर बन गया। कौन सा बना? धौलपुर। उसके 9 साल ऐड कर दोगे तो कितना हो जाएगा? उन्नीस सौ इक्यानवे। उन्नीस सौ इक्यानवे में कितने बने, कौन से बने? बीडीआर बने, ठीक है। तो बयासी में धौलपुर, बीडीआर इक्यानवे में, उसके 9 साल बाद में, उसके जस्ट 3 साल बाद में, अगर 3 साल और ऐड करते हो तो उन्नीस सौ चौरानवे हो जाएगा। और उन्नीस सौ चौरानवे में कौन सा जिला बना? तो ये बना हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ बना। बीडीआर के बाद में कौन बना? तो बीडीआर के बाद बना हनुमानगढ़, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ चौरानवे, उसके जस्ट 3 साल बाद में यानी उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर, उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर बना था अपना आ, करौली जिला। कौन सा? करौली। और बाद में प्रतापगढ़ वाला आपको याद रखने की जरूरत नहीं, क्योंकि वैसे भी याद है 2008 में अपना प्रतापगढ़ बना, ठीक है, क्योंकि लेटेस्ट है, ये तैंतीसवां जिला था। तो अब देखो कैसे याद रखोगे, धौलपुर में सबसे पहले जिले बनने की शुरुआत अजमेर को तो उन्नीस सौ छप्पन में रिलेट कर लो आप, उन्नीस सौ छप्पन में याद रख लोगे ना। हाँ, अब इसके बाद पहला जिला कौन सा बना? धौलपुर। कब बना? बयासी में। कब? 82 में। तो कहां से शुरुआत हुई? तो धोले कलर से, यानी सफेद कलर से शुरुआत हुई है 1982 से। उसके 9 साल बाद में बीडीआर, 9 साल बाद में बीडीआर, बीडीआर बोलते हैं बारह दौसा राजसमंद, ठीक है। उसके बाद तीन तीन साल पे जिले बनेंगे, तो 3 साल में बन गया हनुमानगढ़। करौली से पहले बना है हनुमानगढ़, है ना, तो पहले हनुमानगढ़ फिर करौली। तो इस प्रकार याद रखो, बीडीआर।
उसके बाद में करौल, हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ के बाद करौली, और करौली के बाद में कौन सा हो गया? प्रतापगढ़। ठीक है, तो उन्नीस सौ बयासी प्लस नौ, उन्नीस सौ इक्यानवे बीडीआर, बीडीआर के तीन साल बाद में उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ के तीन साल बाद में यानी उन्नीस सौ सत्तानवे में करौली। रिलेट हो गए, याद हो गए, ठीक है। अभी मुख्यमंत्री साहब ने क्या किया, एक कमेटी बनाई, कमेटी का नाम था राम लुभाया, और इस कमेटी का गठन किया एक मार्च 2022 को। देखो वित्तीय वर्ष है ना, आप इसको रिलेट ऐसे कर सकते हो, वित्तीय वर्ष शुरू होता है एक अप्रैल से, लेकिन मुख्यमंत्री साहब ने जो राम लुभाया कमेटी है इसे एक मार्च से शुरू कर दिया, और इस प्रकार शुरू किया कि राम लुभाया साहब ने कहा कि जिलों की बौछार कर दो साहब, तो 19 जिले तो पहले बना दिए, है ना, 19 जिले और तीन संभाग की घोषणा, पाली, सीकर और बांसवाड़ा तीन संभाग की घोषणा करी थी 17 मार्च तेईस को, यानी मार्च के महीने में घोषणा करी थी उसकी राम लुभाया कमेटी के गठन की, और मार्च के महीने में ही, हालांकि थोड़े 17 मार्च को किया ये, इन संभागों की और जिलों की घोषणा कर दी, नवीन जिलों की। यानी जिस पर्पज के लिए कमेटी बनी थी उसके एक साल और सोलह दिन बाद में क्या कर दिया, जिलों की और संभाग की घोषणा कर, जिलों की घोषणा कर दी। अभी मुख्यमंत्री साहब ने तीन जिले और घोषणा की है, कौन कौन से? मालपुरा है, सुजानगढ़ है और कुचामन सिटी है। कौन से? मालपुरा, सुजानगढ़ और कुचामन सिटी। याद रह जाएगा। आगे चलते हैं। राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी एक पुरस्कार देती है, पुरस्कार नाम है सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार, और 2023-24 के लिए सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार किसे दिया गया है? मनमोहन सिंह जी यादव साहब को। किसे दिया गया है? मनमोहन सिंह जी यादव साहब को। अब आप कहोगे कि बहुत ज्यादा जल्दी में बोल दिया। सबसे पहले तो एक संस्थान है, संस्थान का नाम है राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी। ये कहां पे? ये बीकानेर में। ये राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी है ना, ये एक पुरस्कार देती है और पुरस्कार का नाम क्या है? सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार। क्या नाम है? सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार। और 2023-24 के लिए ये पुरस्कार किसे दिया गया है? मनमोहन सिंह यादव साहब को। मनमोहन सिंह यादव साहब को दिया है बीकानेर वाली संस्था ने। अच्छा, मनमोहन सिंह यादव साहब को यह पुरस्कार दिया गया क्यों? उन्होंने एक किताब लिखी है, किताब का नाम है कुदरत सु कुचमाद। कुदरत सु कुचमाद नाम की, कुचमाद तो जानते हो क्योंकि आप खुद भी कुचमादी रहे हो और बहुत सारे अभी भी कुचमादी है। तो कुदरत से कुचमाद नाम की एक किताब लिखी थी मनमोहन सिंह यादव साहब ने, और ये किताब राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी को इतनी शानदार लगी कि उन्होंने अपना जो बेस्ट पुरस्कार है सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार 2023-24 ये मनमोहन सिंह यादव साहब को दे दिया।
अच्छा, मैंने ये तो आपको बता दिया कि राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी की स्थापना बीकानेर में की गई, लेकिन ये स्थापना करी कब, तो आपको साल याद रखना है स्पेशली उन्नीस सौ तिरासी में। राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई जनवरी के महीने में। तो जनवरी 1983 में राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी बीकानेर की स्थापना हुई। अच्छा, राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी एक किताब भी निकालती है, ये प्रश्न भी पूछा हुआ है और पीछे दोबारा पूछ सकते हैं क्योंकि जो R M S S B board है और आरपीएससी है ये अक्सर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही पूछती है, तो आपको उनका लगातार अभ्यास करना है। तो इनकी जो राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी की जो किताब है, पत्रिका है, उसका नाम है जागती जोत। क्या नाम है? जागती जोत इस पत्रिका का नाम है। ठीक है, तो एक बार रिवीजन करते हैं। राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी कहाँ पे है? बीकानेर में। इसकी स्थापना कब हुई? जनवरी उन्नीस सौ तिरासी में। ये एक पत्रिका निकालते हैं, उस पत्रिका का नाम क्या है? जागती जोत। अच्छा, ये एक पुरस्कार भी देती है, उसका नाम है सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार। और 2023 के लिए जो सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार है किसे दिया गया? मनमोहन सिंह यादव को। मनमोहन सिंह यादव ने एक किताब लिखी, किताब का नाम है कुदरत सु कुचमाद। क्या नाम है? कुदरत सु कुचमाद। जिस प्रकार से आप कुचमादी हो, लेकिन जैसे अब एक चीज इसके रिलेट करो इस प्रकार से आपको याद रह जाएगा, भूलोगे भी नहीं। मनमोहन सिंह जी है ना, उस व्यक्ति को देख के आपको लगता है कि कभी ये कुचमाद करेगा? नहीं लगता ना। इसके बावजूद भी इनके साथ में जो रिलेटेड किताब है कुदरत सु कुचमाद, ठीक है, तो ये किताब इन्होंने लिखी है, ये कहना चाहते हैं कि आप कुदरत से कुचमाद मत करो, ये मनमोहन सिंह जी साहब कहना चाहते हैं। इसके अलावा अभी देखो क्या है, राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी, इससे हम कंफ्यूज करते हैं एक और अकादमी से, राजस्थानी साहित्य अकादमी, वो सिर्फ ओनली राजस्थान साहित्य अकादमी है। कहां पे राजस्थान साहित्य अकादमी? तो राजस्थान साहित्य अकादमी है उदयपुर में। कहां पर है? उदयपुर में। यानी ये अपना प्यारा राजस्थान और यहां पे उदयपुर, ठीक है, यहां पे राजस्थान साहित्य अकादमी और ये है अपना बीकानेर, और यहां पे है राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी, ठीक है। अब जो बड़ा नाम है राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी, ये है बीकानेर में। कहां पे? बीकानेर में, यानी ऊपरी वाली पार्ट में। और जो छोटा नाम है साहित्य ही है ओनली, उसमें राजस्थान साहित्य अकादमी, ये है उदयपुर, यानी नीचे वाले पार्ट में। अब इन दोनों अकादमी में से पहले स्थापना किसकी हुई? तो पहले जो छोटा नाम है उसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ अट्ठावन में, उदयपुर वाले की स्थापना हुई। और जो राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी जो बड़ा नाम है वो कहां पे स्थापना हुई, वो कब स्थापना हुई? वो लेट हुई है इसके मुकाबले उन्नीस सौ तिरासी में हुई, ठीक है। इस प्रकार से आपको कनेक्शन बिठाना है एक के दूसरे से ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी बीकानेर, राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर। आप कहोगे कि तो अच्छे से रटा हुआ है, लेकिन मान लीजिए आप 100 लोग ये वीडियो देख रहे हैं, 100 में से 90 को एग्जैक्टली पता है, लेकिन 10 को अगर कंफ्यूजन है तो उनका कंफ्यूजन दूर करना भी बनता है, भले ही वो संख्या बल में अल्प हो। अब ये भी एक पुरस्कार देते हैं, पुरस्कार कौन सा है? मीरा पुरस्कार। और 2022-23 के लिए जो मीरा पुरस्कार है ये किसे मिला है? ये मिला है रति सक्सेना को। रति सक्सेना मैडम को मिला है। इन्होंने एक कविता संग्रह बनाया है, उसका नाम है हंसी एक प्रार्थना, यानी हंसी एक प्रार्थना नाम की किताब है जिसमें कविताएं लिखी हुई है। ये रति सक्सेना मैडम ने लिखी है और ये किताब इतनी शानदार इन्होंने लिखी है कि इनको मीरा पुरस्कार दिया है। मीरा पुरस्कार देता कौन है? राजस्थान साहित्य अकादमी। कहां पे है राजस्थान साहित्य अकादमी? तो राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर में है। और इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई। ठीक है। राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी बीकानेर में है, इसकी स्थापना जनवरी उन्नीस सौ तिरासी में हुई। राजस्थान में पहली बार under 16 girls national football championship का आयोजन किया गया। कहां पे? जयपुर जोधपुर में। ठीक है। राजस्थान अंडर 16 नेशनल लेवल की फुटबॉल चैंपियनशिप जयपुर जोधपुर में की गई है, अक्टूबर के महीने में की गई, यानी इसी अभी चल ही रही है ये। अच्छा, आरपीएल का आयोजन भी जोधपुर में हुआ था। आरपीएल का आयोजन कहाँ हुआ? जोधपुर में। आरपीएल की विजेता कौन रही? तो जयपुर वाली टीम विजेता रही थी। तो बरकतुल्ला खान स्टेडियम जहां पे आरपीएल के मैच हुए थे वो कहां पे हुए? जोधपुर में है। इसके अलावा मुख्यमंत्री साहब ने एक डॉक्यूमेंट लॉन्च किया, vision document 2030, Rajasthan vision document 2030। काफी ज्यादा ये मतलब आ, कह सकते हैं कि आशावादी डॉक्यूमेंट है। गहलोत साहब एक सपना दिखा रहे हैं कि 2030 तक राजस्थान को भारत का सबसे बेस्ट स्टेट बनाना है। हाई क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर, सभी सुविधाएं, किसी नागरिक को कोई दिक्कत नहीं, समस्याओं का तुरंत समाधान, ये सारी बातें इसमें रखी गई है। अच्छा, इस विजन डॉक्यूमेंट को गहलोत साहब द्वारा जारी कब किया गया? तो 5 अक्टूबर 2023 को इसे लॉन्च किया गया। अब इस, इस मिशन को लॉन्च कब किया गया था? अब ये विजन डॉक्यूमेंट तो अब कर दिया, लेकिन जब वो जनता से ऑनलाइन सर्वे ले रहे थे कि क्या क्या चाहिए आपके हिसाब से, क्या राजस्थान को बनाने के लिए क्या आपके आइडियाज, इस प्रकार से, तो 1 करोड़ से अधिक लोगों से उन्होंने ये आइडिया कलेक्ट किए ऑनलाइन और ऑफलाइन फॉर्मेट्स के अंदर। और तो वो राजस्थान मिशन 2030 लॉन्च किया था अगस्त के महीने में, 22 अगस्त को।
ठीक है, लेकिन इसका विजन डॉक्यूमेंट अब जैसे सारी उन्होंने पूरी राजस्थान की जनता से उनके सुझाव ले लिए कि किस प्रकार से राजस्थान को टॉप स्टेट बनाना है। अब उनका सारा का अध्ययन करके एक डॉक्यूमेंट बना दिया कि इस प्रकार से हम कार्य करेंगे, ये हमारे लक्ष्य रहेंगे। तो ये 5 अक्टूबर 2023 को लॉन्च किया गया। इसकी टैगलाइन क्या है राजस्थान मिशन 2030 की? प्रगति की गति है उसको 10 गुना करना। नहीं, वर्तमान में हम 11.04 के रेट से बढ़ रहे हैं, अब इसकी 10 गुना मतलब हर साल राजस्थान की इकोनॉमी डबल हो रही है। और इसकी थीम क्या रखी गई है? एक नई सोच एक नई सुबह। क्या रखी गई है? एक नई सोच एक नई सुबह, इसकी थीम रखी गई है। किसकी? विजन राजस्थान 2030। ठीक है, चीजें क्लियर होगी। अभी हम राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ है आपको पता है? राजस्थान राज्य अभिलेखागार है बीकानेर में। कहाँ पे? राजस्थान राज्य अभिलेखागार बीकानेर में। इन्होंने हाल ही में एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। कौन सा एप्लीकेशन? राजस्थानी मारवाड़ी ऐप। क्या उद्देश्य है? राजस्थानी भाषा सिखाना, जो सीखना चाहते हैं। और अगर राजस्थान राज्य अभिलेखागार की बात करते हैं तो इसकी स्थापना 1955 में हुई। और पहले जब इस राजस्थान राज्य अभिलेखागार की स्थापना हुई ना, देखो इसकी स्टोरी इंटरेस्टिंग है। राजस्थान राज्य अभिलेखागार स्थापना हुई 1955 में। स्थापना हुई कहां थी? ये जयपुर में हुई। लेकिन 1960 में क्या किया गया, इस जो राजस्थान राज्य अभिलेखागार है इसे जयपुर से स्थानांतरित कर दिया। कहां पे? बीकानेर। कहां कर दिया? बीकानेर स्थानांतरित कर दिया। ठीक है, तो राजस्थान राज्य अभिलेखागार की स्थापना 1955 में जयपुर में, लेकिन 1960 में इसे बीकानेर स्थानांतरित कर दिया। यही यानी राजस्थान राज्य अभिलेखागार राजस्थान का पहला डिजिटल, डिजिटल अभिलेखागार है। और साथ ही यहाँ पे थ्री डी म्यूजियम भी बनाया हुआ है। तो राजस्थान का पहला डिजिटल अभिलेखागार कौन सा है? अभिलेखागार का तात्पर्य क्या होता है? जहां पे पुराने रिकॉर्ड, पुरानी चीजें रखी जाती है, वो अभिलेखागार होता है। और इसी अब राजस्थान राज्य अभिलेखागार जो संस्था है, इसी ने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है, राजस्थानी मारवाड़ी ऐप। राजस्थान अक्षय ऊर्जा नीति 2023 नवीन अक्षय ऊर्जा ऊर्जा नीति लाई है। पहले राजस्थान का लक्ष्य 30 गीगावाट क्षमता डेवलप करना था, लेकिन अब कह दिया कि 2030 तक हम 90 गीगावाट का लक्ष्य राजस्थान में स्थापित कर देंगे। 2030 तक 90 गीगावाट, ये भारत का लक्ष्य था 100 गीगावाट, हम अकेले राजस्थान में 90 गीगावाट स्थापना की बात कर रहे हैं। अक्षय ऊर्जा में क्या बेहतरीन कार्य राजस्थान में किया जा रहा है भारत सरकार यानी मोदी साहब और गहलोत साहब, इन दोनों के द्वारा ही बहुत ही बेहतरीन प्रयास इस दिशा में हो रहे हैं।
राजस्थान में देखो अक्षय ऊर्जा के लिए कौन सी कंपनी कार्य करते हैं, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन कार्य करते हैं, तो राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम कार्य करते हैं। और राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम की स्थापना कब हुई? 9 अगस्त 2002 को। कब? राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम की स्थापना 2002 में हुई। देखो पहले एक रेडा था, रेडा और R S P P C C Rajasthan state power corporation company, इसको मिला के, रेडा को मिला के एक राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम की स्थापना कर दी। कब करी? 2020 में, 2002 में, सॉरी 2002 में ये मर्जर किया गया। मारवाड़ जंक्शन, जो जोधपुर में मारवाड़ जंक्शन है, वहां पे एक टीसी के पद पे कार्यरत है, नाम है सुनील कुमार। और इन्होंने जैसे धोनी ने किया था ना, एक टीसी के तौर पे कार्य करते थे, बाद में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान बने और भारत को वर्ल्ड कप जिताया। वैसे ही सुनील कुमार जी एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीत के लौटे हैं, एशियन गेम्स में कांस्य पदक जीता है। ये क्या है? ये रेसलर है, कुश्ती खेलते हैं। और ये किस पोस्ट पे है? मारवाड़ जंक्शन में टीसी के पद पे कार्य करते हैं, टीसी टिकट कलेक्टर के रूप में कार्य करते हैं। वैसे रहने वाले हरियाणा के सोनीपत के हैं, लेकिन काम राजस्थान में कर रहे हैं, मारवाड़ जंक्शन पे काम कर रहे हैं। अच्छा, कुश्ती का जो सत्तासी के जी भार वर्ग में इन्होंने ये कांस्य पदक जीता है। तो ये हमारे लिए गर्व की बात है कि राजस्थान की जो टीसी है वो भी इतना आगे जा रहे हैं। रेबीज उन्मूलन का टारगेट क्या रखा गया है? रेबीज उन्मूलन का टारगेट रखा गया है 2030, यानी 2030 तक हमें रेबिड, रेबीज को खत्म कर देना है, रेबीज को खत्म कर देना है। रेबिड को खत्म करने मत चले जाना, हाँ, क्योंकि आ, हमें पर्यावरण को बचाना है, न कि पर्यावरण को खत्म करना है। हमें रेबीज को खत्म करना है, आप रेबिड को खत्म करने चले जाओगे। इंदिरा रसोई योजना, इंदिरा रसोई योजना 20 अगस्त 2020 आपको अच्छे से पता है, ज़्यादा बात नहीं करेंगे, लेकिन हम बात करेंगे इंदिरा रसोई योजना ग्रामीण। अच्छा ये अलग है क्या? हाँ, इंदिरा रसोई योजना ग्रामीण क्षेत्रों में खोली जा रही है। अब देखो 10 सितंबर 2023 से इसकी शुरुआत की गई। कब? 10 सितंबर 2023, 10 सितंबर 2023, 10 नौ तेईस, 10 नौ ट्वेंटी थ्री। देखो 20 आठ 20 ये थी इंदिरा रसोई की, इंदिरा रसोई योजना। अब 10 नौ तेईस, 10 नौ तेईस, ठीक है। तो इसको किस प्रकार आप याद रखोगे, कनेक्ट कर लो। 20 आठ 20 तो याद आपको, 10 नौ तेईस भी आप कनेक्ट कर लो। इसमें क्या हुआ, निवाई टोंक से ये शुरुआत की गई। शुरुआत कहां से हुई? निवाई पड़ता है ना टोंक में, वहां से इसकी शुरुआत की गई। 5000 से अधिक आबादी वाले जितने भी ग्रामीण कस्बे हैं, जो गांव है जन, जिन, जहां की जनसंख्या 5000 से अधिक है, वहां पे ये इंदिरा रसोई ओपन की जा रही है। वही आ, हजार ये रसोई बनाई जाएगी। आठ, आठ रुपए में जो भी कस्टमर आएगा आठ रुपए में भरपेट खाना खा सकता है। अब कोई भूखा ना सोए या कोई भी भूखा ना सोए, <laughs> ये तो आप पे डिपेंड करता है। और आरपीएससी क्या मानेगी उसके बाद हम भी डिसाइड कर लेंगे, उससे पहले कोई कमेंट नहीं।
और आठ रुपए तो जनता देगी जो भी खाएगा, सत्रह रुपए गहलोत साहब देंगे, यानी सरकार देगी। गहलोत साहब तो मैं गलत कह रहा हूं, सरकार, राजस्थान सरकार देगी। टोटल पच्चीस रुपए दिए जाएंगे, ठीक है। पच्चीस रुपए जो खाना बनाता है उसको दिया जाएगा। साथ ही साथ अगर कोई नई इंदिरा रसोई स्थापना कर रहा है, क्योंकि ग्रामीण में तो सारी नई स्थापना होगी, तो उसको स्थापना करने के लिए पांच लाख रुपए शुरुआत में दिए जाएंगे। बोले तुम जगह कर लो, इंफ्रास्ट्रक्चर कर लो, अपना चूल्हा सिलेंडर वगैरह ले आओ, है ना, ये सारी चीजें करने के लिए पांच लाख रुपए उसको, जो भी ये इंदिरा रसोई योजना शुरू, इंदिरा रसोई में ये लगाता है, शुरू करता है, उसको ये दिए जाएंगे। तो क्या क्या बातें निकल के आई? इंदिरा रसोई योजना ग्रामीण 10 सितंबर 2023 या दस नौ तेईस, निवाई टोंक से इसकी शुरुआत की गई। पांच हजार से अधिक आबादी वाले जितने भी ग्रामीण कस्बे उसमें स्थापना, एक हजार नई इंदिरा रसोई ग्रामीण की स्थापना कर दी गई है। आठ रुपए में भरपेट खाना मिलेगा, आठ रुपए तो जो खाएगा उससे लिया जाएगा, सत्रह सत्रह रुपए सरकार दे देगी। साथ ही जो व्यक्ति इंदिरा रसोई योजना चलाता है उसे पांच लाख रुपए एक मुफ्त अनुदान दिया जाएगा ताकि वो इंफ्रास्ट्रक्चर इंदिरा रसोई के लिए डेवलप कर सके। जयपुर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है ना, इस बार इसका पंद्रहवां एडिशन किया गया। कब? तो ये जनवरी के महीने में किया गया, इतना याद रखो, छह से दस जनवरी। थीम क्या थी इस बार? तो फिल्मों से मानसिक योग, फिल्मों से मानसिक योग, ये इस बार की जो जे I F F कहते हैं, जयपुर अंतर्राष्ट्रीय, जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, इसकी थीम थी। जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में जो पंजाब पर्यटन है ना, उन्होंने भी हेल्प की थी, तो ये भी आपको रिलेट करना है। हालांकि ये काफ़ी पुराना करंट हो गया है, अगर हम दो हज़ार अप्रैल के आसपास अगर इससे संबंधित एग्जाम देते हैं तो फिर से एक बार जयपुर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हो जाएगा। लेकिन उससे क्या रिलेट कर सकते हैं? उससे रिलेट कर सकते हैं इस बार किस बार कौन सा एडिशन है, जैसे इस बार पंद्रहवां है तो सीधा सा बात है अगली बार सोलहवां होगा, और कि थीम वगैरह तो परिवर्तित हो जाएगी, लेकिन फिर भी हमें कनेक्ट करना करते जाना है ताकि हम इन चीज़ों को रिलेट कर सकें। और इस बार के life time achievement award Aparna Sen को दिया गया था। नेशनल सॉफ्ट हॉकी प्रतियोगिता, इसकी मेजबानी सॉफ्ट हॉकी, किसकी बात कर रहे हैं? ऐसी हॉकी जो सॉफ्ट है, मेजबानी राजस्थान कर रहा है, जनवरी में आयोजित की गई। और चैंपियन भी कौन बना? राजस्थान। सॉफ्ट हॉकी का चैंपियन राजस्थान, ठीक है। श्रेयान, श्रेयान 2023, श्रेयान क्या है? तो जो सीए है ना, उनकी कॉन्फ्रेंस है, यानी जितने भी सीए देश भर के वो इकट्ठे हो गए और वहां पे कॉन्फ्रेंस कर ली, बातचीत कर ली। सीए यानी चार्टेड अकाउंटेंट की बात कर रहा हूं मैं। इसका उद्घाटन, इस जो कॉन्फ्रेंस है इसका उद्घाटन किसने किया? कलराज मिश्र साहब ने। ये राजस्थान के राज्यपाल हैं, ठीक है। और जयपुर में इसका आयोजन किया गया काफी। वाव फेस्ट, वाव फेस्ट 2023, ये फरवरी के महीने में आयोजित हुआ, कहां पे? रामगढ़ शेखावाटी में। ठीक है, तो वाव फेस्ट फरवरी में रामगढ़ शेखावाटी में आयोजित किया गया। वाव फेस्ट फरवरी रामगढ़ शेखावाटी। श्रेयान कॉन्फ्रेंस जयपुर, सीए है ना, उनकी कॉन्फ्रेंस है। पंकज कुमार सिंह, पंकज कुमार सिंह को उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, राष्ट्रीय सलाहकार एनएसए कौन है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है, अजीत डोभाल है। अब उनके जस्ट नीचे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, तो पंकज कुमार सिंह। और पंकज कुमार सिंह हम स्पेशली इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि राजस्थान कैडर के आईपीएस अधिकारी है। पंकज कुमार सिंह है वो राजस्थान कैडर के आईपीएस अधिकारी है। इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, इतना याद रखो पंकज कुमार सिंह है वो भारत के उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है, अजीत डोभाल साहब के अंडर वो कार्य करते हैं। राजस्थान राज्य आर्द्र भूमि प्राधिकरण की स्थापना की गई कब? फरवरी के महीने में। किसकी बात कर रहा हूं? राजस्थान राज्य आर्द्र भूमि प्राधिकरण यानी वेटलैंड अथॉरिटी की स्थापना फरवरी के महीने में स्थापना की गई 24 फरवरी 2020 को। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो जो वन और पर्यावरण मंत्री होता है ना, वो इसका अध्यक्ष होता है। और राजस्थान के मुख्य सचिव इसके उपाध्यक्ष होते हैं। और इसके राजस्थान राज्य आर्द्रभूमि प्राधिकरण में कुल 20 सदस्य होते हैं, जिसमें एक होता है अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और 18 पदेन सदस्य होते हैं। तो wetland authority, Rajasthan state wetland authority 2020 में फरवरी के महीने में स्थापना। अध्यक्ष इसके वन और पर्यावरण मंत्री होते हैं, उपाध्यक्ष मुख्य सचिव होते हैं। टोटल 20 सदस्य हैं, जिसमें एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष तो अपने सचिव साहब, अध्यक्ष अपने वन और पर्यावरण मंत्री और 18 पदेन सदस्य होते हैं इसके। ठीक है, क्लियर हो गया। जैसा कि कल के वीडियो में हम कुछ हवेलियों के बारे में देख रहे थे, आज भी हम कुछ हवेलियों को देखेंगे। साथ ही साथ हम पिछले कल में जो हवेलियां देखी थी उनका रिवीजन भी करेंगे, बिल्कुल करेंगे। आज हम सीकर की हवेलियों की बात करते हैं तो श्री माधोपुर के अंदर पंसारी की हवेली है। पंसारी होता है ना, तो पंसारी की हवेली कहां पे है? पंसारी की हवेली है श्री माधोपुर में। पंसारी यानी जहां पे जो ये सामान मिलता है, इलायची, लौंग, सौंठ, इसे हम पंसारी कहते हैं ना। तो पंसारी की हवेली कहाँ पे है? श्री माधोपुर में। और श्री माधोपुर कहाँ पड़ता है? ये अब नवीन जो भौगोलिक स्थिति है उससे अलग बात है, बाकी ये पहले सीकर में था, लेकिन अभी आप इससे कनेक्ट करो कि श्री माधोपुर सीकर में। बिनानियों की हवेली कहाँ पे? बिनानियों की हवेली भी लक्ष्मणगढ़ में है। सीकर में लक्ष्मणगढ़ है, वहां पे बिनानियों की हवेली है। रोनेड रोनेडी की हवेली, रोनेडी की हवेली कहाँ पे? ये भी रोनेडी की हवेली भी लक्ष्मणगढ़ में। और केडिया और राठी की हवेली, केडिया की हवेली, राठी की हवेली, बिनानियों की और रोनेडी की, ये कहाँ पे? लक्ष्मणगढ़ में। खेमको की हवेली कहाँ पे? तो खेमको है, खेमका है, खेमका, खेमका जो सेठ ही है एक प्रकार से, खेमका सेठों की हवेली है रामगढ़ में। सेठ मतलब ये रामगढ़ है ना, ये रामगढ़ को कहते ही सेठों वाला रामगढ़ है। ये रामगढ़ राजस्थान में या सीकर जिले में दो तीन रामगढ़ है, लेकिन जिस रामगढ़ की हम चर्चा कर रहे हैं इसे सेठों वाला रामगढ़ कहते हैं।
तो खेमका सेठों की हवेली कहाँ पे? ये रामगढ़ में। गोयनका सेठों की हवेली कहाँ पे है? ये भी रामगढ़ में। तो खेमका और गोयनका की रामगढ़ में। बिनानियों की, रोनेडो की, केडिया और राठी की, केडिया, राठी, बिनानिया की लक्ष्मणगढ़ में, पंसारी की श्रीमाधोपुर में। पंसारी की कहाँ पे? श्रीमाधोपुर में। अब जयपुर की हवेलियां, पुरोहित जी की हवेली, पुरोहित जी की हवेली कहाँ पे? तो पुरोहित जी अपने राजस्थान की राजधानी में बैठे हुए हैं। कहाँ पे पुरोहित जी? पुरोहित जी है वो राजस्थान की कैपिटल में बैठे हुए हैं। कहाँ पे बैठे हुए हैं? पुरोहित जी कैपिटल में बैठे हुए हैं। चूर सिंह जी की, अब चूर सिंह जी तो ये भी जयपुर में बैठे हुए हैं, पुरोहित जी के पास ही बैठे हुए हैं। रत्नाकर भट्ट पुंडरीक, पुंडरीक ये नाम कलेक्ट कनेक्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, याद होने में आसानी है। रत्नाकर भट्ट पुंडरीक की हवेली भी कहाँ पे है? ये भी जयपुर में है। मथुरा वालों की हवेली, तो मथुरा वालों की हवेली भी जयपुर में ही है। ठीक है, तो मथुरा वालों की हवेली कहाँ पे है? मथुरा वालों की हवेली ये जयपुर में है और इसे नक्कालों की हवेली भी कहते हैं। मथुरा वालों की कह दो चाहे नक्कालों की कह दो, एक ही बात है। तो मथुरा वालों की, पुरोहित की, चूर सिंह की और रत्नाकर भट्ट पुंडरीक की, ये कहाँ पे? जयपुर में। पंसारी की कहाँ पे बताओ? श्रीमाधोपुर में। बिनानियों की बताओ लक्ष्मणगढ़ में। खेमको की बताओ रामगढ़ में। गोयनका सेठों की रामगढ़ में। आ, केडिया की लक्ष्मणगढ़ में। राठी की लक्ष्मणगढ़ में और गोयनका की रामगढ़ में। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहेगा, लेकिन हमें थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस लगातार करनी है। अब सुनहरी कोठी के बारे में तो आपको पता है, बताने की जरूरत नहीं है, टोंक में है, इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। इसे मुबारक महल भी कहते हैं, यानी जो सुनहरी कोठी इसे ही मुबारक महल कहते हैं। मुबारक महल सुनहरी कोठी इक्वल, यानी जैसे जैसे इस प्रकार कह सकते हैं दो प्लस दो इक्वल चार, इस प्रकार कह सकते हैं सुनहरी कोठी इक्वल मुबारक महल। ठीक है, सुनहरी कोठी मुबारक महल। ये सुनहरी कोठी है इस्लामिक शैली में बनी हुई है, पूर्णतः इस्लामिक शैली में। किसने बनवाया? नवाब वजीउद्दौला खान ने। वजीउद्दौला नाम तो सुना होगा, वजीउद्दौला खान ने 1824 में। अब देखो कितने के नाम है इसके, शीश महल के नाम से बनाया। इसका प्राचीन नाम जय जरगिनार। अब बहुत सारे छोड़ो, इतने लंबे में नहीं पढ़ना। इसकी दूसरी मंजिल है, यानी सुनहरी कोठी की दूसरी मंजिल इब्राहिम अली खान ने बनवाई 1870 में। यानी इसकी पहली मंजिल 1824 में बन गई, दूसरी मंजिल 1870 में बनी। पहली मंजिल बनी थी नवाब वजाउद्दौला खान के द्वारा, दूसरी इब्राहिम अली खान ने। यानी वजाऊ पहले बनाया, इब्राहिम ने दूसरा बनाया, दूसरी मंजिल बनाई। ठीक है, ये कोठी दीवाने खास के नाम से भी जानी जाती थी। इतना ज्यादा मत रखो, मुबारक महल और सुनहरी कोठी याद रखो। ठीक है, बनाया वजाउद्दौला ने और इब्राहिम खान ने। पहले नीचे वजाउद्दौला, ऊपर वजा इब्राहिम खान।
वजाऊ ने कब बनाई ये याद रख लो, इब्राहिम वाली डेट याद नहीं रखते, कोई सन याद रखने कोई दिक्कत नहीं। वजाऊ वाली डेट है 1824। कोटा में तो झाला जी की हवेली कोटा में हो जाएगी, जाला कोटा रिलेटेड बड़े देवता की हवेली, बड़े देवता की हवेली भी कहाँ पे है? बड़े देवता की हवेली भी है अपने कोटा में। कहाँ पे बड़े देवता की हवेली? तो ये अपना प्यारा राजस्थान और यहाँ पे है कोटा। यहाँ पे झालाजी की हवेली तो है, ठीक है। एक बड़े देवता की हवेली कहाँ पे है? तो ये भी बड़े देवता की हवेली है, ठीक है, यहीं पे बड़े देवता की हवेली है। निहाल टावर ये धौलपुर में स्थित घंटाघर है, तो निहाल टावर कहाँ पे है? निहाल टावर धौलपुर में। सुनहरी कोठी, सुनहरी कोठी टोंक में है। कहाँ पे? टोंक में सुनहरी कोठी है, ठीक है। तो इस प्रकार हमने आज की वीडियो के कंटेंट को देख लिया है। एक बार हम कल के वीडियो में जो हमने हवेलियां देखी थी जैसलमेर में कौन कौन सी हवेली है, एक तो मुझे बता दो आप, नथमल की हवेली कहाँ पे है? तो नथमल की हवेली जैसलमेर में। प्रश्न आया था ना RAS Pre में, तो नथमल की हवेली, पटवा की हवेली, पटवा की हवेली भी जैसलमेर में है। और सालिम सिंह की हवेली, तो सालिम सिंह की हवेली भी जैसलमेर में ही है और इसे नौखंडी हवेली भी कहते हैं। इस हवेली को मोती महल भी कहते हैं, जहाज महल भी कहते हैं। तो सालिम सिंह की हवेली को नौखंडी महली हवेली, मोती महल, जहाज महल बनवाया किसने? जैसलमेर के प्रधानमंत्री थे सालिम सिंह ने, उन्होंने इसका निर्माण करवाया था। नवलगढ़ में बगोरियों की, भक्तों की, पोदार की, बगोरियों भक्तों पोदार लाल दर का, बगोरिया भक्ता और पोदार, लाल दर दरका कहाँ पे है? बगोरिया भक्ता पोदार और लाल दर दरका, ये सारे नवलगढ़ में। रामदेव चौकणी और सागरमल लाडिया कहाँ पे? रामदेव और सागरमल, ऐसे याद रखो, रामदेव राम सागर, ऐसे याद रखो, राम सागर, ये राम सागर कहाँ पे? मंडावा में। राम सागर मंडावा, राम सागर मंडावा, रामदेव चौखानी और सागरमल लाडिया, राम सागर मंडावा में। बिसाऊ में सेठ जयदयाल केडिया की हवेली, नाथुराम पोदार की, हीराराम बनारसी की और सीताराम सिंगतिया की। तो कैसे याद रखोगे? जयदयाल, नाथुराम, हीराराम और सीताराम। हीरा सीता नाथू जय, हीरा सीता नाथू और जय की कहाँ पे? बिसाऊ में। हीरा सीता नाथू और जय की हवेलियां कहाँ पे है? बिसाऊ में। सोने चांदी की हवेली आपको पता ही है महेंसर में, महेंसर कहाँ पड़ता है? झुंझुनू में पड़ता है। केसर देव की हवेली प्रॉपर झुंझुनू में है। बिड़ला हवेली आपको विदित है, ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, ये पिलाने में। अब इन हवेलियों को हमने आज देख लिया, कल देख लिया, कल फिर से देखेंगे, परसों फिर से देखेंगे, लगातार देखते रहेंगे जब तक हवेलियों को हम कंठस्थ नहीं कर लेते हैं। बाकी कंफ्यूजन तो ये एग्जाम में करेगी ही करेगी। तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं, लेकिन एक निवेदन, निवेदन क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दो, ठीक है। चैनल को ग्रोथ करवानी है, थोड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, कंटेंट क्वालिटी लगातार इंप्रूवमेंट की दिशा में चलती चली जाएगी, ये विश्वास रखो। Thank you, all the best.